चलिए आज का डिस्कशन एक क्वेश्चन के साथ में स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है जो कि अब की बार यानी कि 2020 के प्रीलिम्स से पूछा गया और इससे रिलेटेड एक न्यूज भी मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा, इसको आप लोग अटेम्प्ट कीजिए, उसके बाद में हम लोग आज का डिस्कशन देखेंगे। बात की जा रही है कि यहाँ पर कुछ कंट्रीज के ग्रुप आप लोगों को दे रखे हैं और उसमें से बोला गया है कि कौन सी कंट्री का जो ग्रुप है यहाँ पर चार कंट्री वो जी ट्वेंटी का मेंबर है, ठीक है। तो यहां पर बोला गया कि in which one of the following groups are all the four countries member of G twenty, ठीक है। तो ये है आप लोगों के सामने क्वेश्चन। ए में बोला गया है अर्जेंटीना, मेक्सिको, साउथ अफ्रीका और इसी के साथ में तुर्की। बी में बोला गया Australia, Canada, Malaysia, New Zealand. C में बोला गया है Brazil, Iran, Saudi Arabia, Vietnam. D में बोला गया इंडोनेशिया, जापान, सिंगापुर और साउथ कोरिया। क्वेश्चन को अच्छे से अटेम्प्ट कीजिए, इसके बाद में मैं आप लोगों को इसका आंसर बताऊंगा। इससे रिलेटेड एक न्यूज डिस्कस करेंगे, उसके बाद में फिर हम लोग चीजों को आगे देखेंगे। आज जो इंपॉर्टेंट डे है यहाँ पर ये है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर, जिसको बोलते हैं United Nation Day. United Nation Day के बारे में मैं ऑलरेडी आप लोगों से डिस्कस कर चुका हूं, अगर एडिटोरियल वाली वीडियो आप लोगों ने देखी है, क्योंकि वहां पर एक काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल आया हुआ था। अब यहां पर भी एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूं आप लोगों को, ताकि इसको आप लोग लंबे समय तक याद रख सकें। यूएन यानी कि यूनाइटेड नेशन जो था वो ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर को बनाया गया था 1945 में, यानी कि ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 2020। ये बोलता है कि टोटल मिलाकर इसको 75 साल कंप्लीट हो चुके हैं यूएन को बने हुए को। तो यहां पर स्टार्टिंग में जब इसको स्टार्ट किया गया तो इक्यावन कंट्री यानी कि 51 कंट्री साथ में आई, उनके द्वारा बोला गया कि वर्ल्ड में पीस होना चाहिए, कोऑपरेशन होना चाहिए, तभी जो वर्ल्ड वॉर जैसी कंडीशन है उसको हम लोग रोक पाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी दो वर्ल्ड वॉर यहां पर हो चुकी थी। अब वो नहीं चाहते थे कि आगे फ्यूचर में भी कोई वर्ल्ड वॉर यहां पर देखने को मिले, तो इसी के लिए इंपॉर्टेंट था यहां पर कि ऐसा कुछ यहां पर फंडा आप लोगों के सामने निकल कर आए। तो यूएन यहां पर लाया गया ताकि ऑल ओवर वर्ल्ड में शांति रख सके। तो यहां पर जो इसकी थीम है अब की बार ये काफी इंपॉर्टेंट है, the future we want the UN we need, यानी कि जो फ्यूचर हमारा चाहिए उसी के हिसाब से हम लोग को यूएन की रिक्वायरमेंट रहेगी। ऐसे हम लोग को यूएन चाहिएगा जो हमारे फ्यूचर को प्रोवाइड करा सके। इसी के साथ में रीअफर्मिंग यानी कि पुष्टि करना ओवर कलेक्टिव कमिटमेंट की हमारा कलेक्टिव कमिटमेंट क्या है मल्टीलेटरलिज्म को लेकर, यानी कि बहुपक्षीय को लेकर। आज की डेट में कई सारी कंट्री ऐसी हैं जो अपने ऊपर फोकस देती है, इनमें से डोनाल्ड ट्रंप साहब की एक कंट्री यूएसए, तो इसी के बारे में बात की जा रही है कि क्या अकेली अकेली कंट्री प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल सकती है, तो इसीलिए मिलकर काम करना पड़ेगा। जैसे टेररिज्म की प्रॉब्लम हो गई, क्लाइमेट चेंज की प्रॉब्लम हो गई, इसी के साथ में साइबर सिक्योरिटी वाले इशू हो गए, पेंडेमिक यानी कि कोविड नाइन्टीन वाली प्रॉब्लम हो गई, तो बहुत सारे ऐसे इशू हैं ऑल ओवर वर्ल्ड में जिनको मिलकर ही इनका निपटारा किया जाएगा। अकेली कोई कंट्री यहां पर कुछ करती रहेगी तो उसका एक्सपेक्टेड रिजल्ट हम लोग नहीं ला पाएंगे। तो इसीलिए यहां पर आप लोगों को पता है कि यूएन के जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं ये यहां पर इन्हीं सब चीजों के बारे में बात करते हैं कि गरीबी मिटानी है तो मिलकर मिटाएंगे, हंगर मिटानी है तो मिलकर मिटाएंगे, इसी के साथ में गुड हेल्थ, अच्छी education, gender equality all over world में होना चाहिए। इन्वायरमेंट के बारे में बात करते हैं, क्लाइमेट एक्शन के बारे में, life below water, life on land, इन सब चीजों के बारे में ये बात करते हैं ताकि ऑल ओवर वर्ल्ड को एक रहने लायक जगह बनाया जा सके। तो ये सारी जो चीजें हैं इसका बेसिक पर्पज ये होता है कि हम लोग चीजों को अंडरस्टैंड कर सकें और ढंग से उनको इंप्लीमेंट कर सकें। तो इसके बारे में एक हल्का सा आइडिया आप लोग जरूर रखिएगा, ठीक है। तो यहां पर इसके बारे में एक मोटा मोटा आइडिया हो गया। तो ये थी इसकी थीम जो कि आप लोगों को पता होनी चाहिए।
काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है यहाँ पर आप लोगों के सामने ये बात की जा रही है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के द्वारा यहाँ पर बोला गया है कि जो पाकिस्तान है उसको ग्रे लिस्ट में रखा जाएगा 2021 तक। 2021 में फरवरी में यहां पर मीटिंग होगी, उसमें ये डिसाइड करेंगे कि आगे पाकिस्तान के साथ में क्या करना है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स एक ग्रुप है जो कि यहां पर बात करता है कि कंट्री जो है उल्टी सीधी हरकतें न करें और इंसानों की तरह सही रास्ते पर चलते रहें। तो दो मुद्दों के ऊपर ये बात करता है। एक तो बोलते हैं मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में, यानी कि जो पैसा है गलत तरीके से कमाया गया वो सिस्टम में नहीं आना चाहिए। दूसरा बात करता है टेररिस्ट फाइनेंसिंग के बारे में, यानी कि जो टेररिज्म को जो पैसा दिया जा रहा है उसको यहां पर रोका जा सके उस फाइनेंसिंग को, उसके बारे में ये बात करता है। तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के द्वारा यहां पर यह बोला गया कि जो ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान को रखा गया है वो फरवरी तक यहां पर इसको रखा जाएगा। पाकिस्तान के द्वारा जो पाकिस्तान को कमिटमेंट दिया गया था 27 पॉइंट पर काम करने के लिए, तो 21 पॉइंट पर इसके द्वारा काम किया गया है। पर लेकिन 21 पॉइंट पर भी जो काम किया गया है वो तब किया गया है जब यहां पर डेडलाइन जो है एक्सपायर हो चुकी है, उसके बाद में इसके द्वारा काम किया गया है। यानी कि जिस तरीके से एक प्री डिफाइंड टाइम में इसको काम करना था उस तरीके से इसने काम नहीं किया है। हालांकि प्रोग्रेस देखने को मिली है तो ये एक अच्छी बात आप लोग बोल सकते हैं। तो आगे आने वाले टाइम में भी इसको एनालिसिस किया जाएगा कि ये सही काम कर रहे हैं या फिर कोई कोताही बरत रहा है। उसके बाद में डिसाइड करेंगे कि इसको ग्रे लिस्ट में से बाहर निकालना है या फिर आगे इसको एक और उपाधि देनी है जो कि ब्लैक लिस्ट की होगी। तो ब्लैक लिस्ट इसकी इकोनॉमी के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता है। तो ये बात यहां पर बोली गई है। तो काम करने में जो इसको बोला गया था, यहां पर बोला गया था कि लैक ऑफ एक्शन अभी देखने को मिल रहा है। जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल ने बोला था जो टेररिस्ट ग्रुप है उनके खिलाफ एक्शन लेना, तो टेररिस्ट ग्रुप जो है अगर उनके खिलाफ एक्शन लेगा तो पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था कैसे चलेगी, क्योंकि वही तो है जो पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था चला रहे हैं। अगर बात करें यहां पर जैसे कि हाफिज जैसे कि हाफिज सईद के बारे में, जाकिर उर रहमान के बारे में, इसी के साथ में मसूद अजहर के बारे में, इनको बोला गया था प्रोसिक्यूट करने के लिए, इंडिविजुअल पर बैन लगाने के लिए, तो कुछ किया गया कुछ नहीं किया गया। इसी के साथ में टेररिस्ट फाइनेंसिंग के बारे में बात किया जाता है कि अलग अलग टेररिस्ट ग्रुप को पाकिस्तान के अंदर जो एजेंसीज हैं वो फाइनेंस करती हैं, तो उसके भी ऊपर भी ढंग से स्टेप इनके द्वारा नहीं उठाए गए हैं। तो ये कुछ ऐसे एरिया जहां पर पाकिस्तान को काम करने के लिए बोला गया था और उसने प्रॉपर काम नहीं किया है। तो जो ये ग्रुप है यहां पर जिसको बोलते हैं यहां पर financial action task force, short form में एफएटीएफ बोलते हैं। आखिर ये पिक्चर में क्यों आया? पिक्चर में इसलिए आया क्योंकि आप लोगों को पता है यूएसए के ऊपर अटैक किया गया था ओसामा बिन लादेन के द्वारा 2001 में। तो उस टाइम पर यहां पर बोला गया कि ऐसा कुछ होना चाहिए यहां पर कि कंडीशन जो है उसमें टेररिस्ट फाइनेंसिंग को ऐड करना है। हालांकि ये ग्रुप पहले ही आ गया था पर लेकिन ज्यादा सतर्क तरीके से इसने काम करना स्टार्ट किया 2001 के बाद में, क्योंकि उससे पहले ये ओनली मनी लॉन्ड्रिंग के लिए काम करता था। मनी लॉन्ड्रिंग मतलब गलत तरीके से कमाया गया पैसे को सिस्टम के अंदर नहीं आना चाहिए, तो उसके लिए काम करता था। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है यहां पर ये एक मनी लॉन्ड्रिंग के लिए बॉडी बनाई गई थी जी सेवन कंट्रीज के द्वारा, जो कि जी एट भी कही जाती थी, पर लेकिन रसिया यहां से बाहर निकल गया तो इसको जी सेवन कंट्री हम लोग बोलते हैं। 2001 में यहां पर जो टेररिस्ट फाइनेंसिंग को ऐड कर दिया गया, तो आज की डेट में दो मुद्दों पर काम करता है, मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट फाइनेंसिंग। पेरिस फ्रांस के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। टोटल मिलाकर 39 इसके मेंबर आप लोगों को ऑल ओवर वर्ल्ड में देखने को मिल जाएंगे। इंग्लिश और फ्रेंच दो लैंग्वेज ये यूज करते हैं और जिंग मिंग लियू जो है आज के डेट में यहां पर प्रेसिडेंट है। 1989 में यहां पर इसका फॉर्मेशन किया गया था, 30 साल पहले।
जो कि इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, जो म्यूचुअल एक तरीके से इवेल्युएशन करती है, जो रिकमेंडेशन दिए जाते हैं मेंबर कंट्रीज के लिए, अगर कोई कंडीशन देखने को मिले तो फिर उसके ऊपर प्रतिबंध लगाया जाता है। पाकिस्तान आखिर अब तक ब्लैक लिस्ट में क्यों नहीं पहुंचा इतनी हरकतें करने के बाद भी? तो उसका सीधा सीधा मतलब है यहां पर चाइना। चाइना के हाथ में पावर रहती है तो चाइना इतनी हरकतें कर पाते हैं। पर लेकिन अगर बात करें finance action task force group के बारे में, इसके अंदर एक कंडीशन है कि अगर यहां पर 39 मेंबर में से कोई भी तीन मेंबर बोल दे कि ये चीज सही नहीं है तो वो चीज रुक जाएगी। जैसे पाकिस्तान के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो तुर्की है और मलेशिया है और चाइना है, तो ये तीन कंट्री ऐसी हैं यहां पर जो कि पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं और पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में डालने से रोकते हैं। तो इन तीन कंट्री के करामात है मिलीजुली जो पाकिस्तान को यहां पर उसके सही मुकाम तक पहुंचाने से रोक रहे हैं। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज है जो कि डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है। तो एक, एक ओवरव्यू आप लोगों को इसके बारे में होना चाहिए। ये जो आर्टिकल है यहाँ पर ये बात कर रहे हैं जी ट्वेंटी कंट्रीज के बारे में। हमारी कंट्री के जो मिनिस्टर हैं जितेंद्र सिंह, इनके द्वारा भी एड्रेस किया गया फर्स्ट एवर मिनिस्ट्रियल जो मीटिंग थी जी ट्वेंटी की एंटी करप्शन वर्किंग ग्रुप के बारे में, यानी कि एंटी करप्शन वर्किंग ग्रुप यानी कि करप्शन को रोकना, उसके बारे में जो बात की गई तो पहली यहां पर ये मीटिंग देखने को मिली जो हमारी कंट्री के द्वारा इसको चेयर किया गया। प्रिपेयर करने की बात की जा रही है कॉम्प्रिहेंसिव रिकमेंडेशन, ताकि जो जी ट्वेंटी इकोनॉमी है वहां पर एक प्रैक्टिस में लाया जा सके कि जो करप्शन है वहां पर कैसे उसको रोका जा सका है इंटरनेशनल लेवल पर, यानी कि इंटरनेशनल एफर्ट लगाने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर करप्शन को रोकने के लिए, ठीक है। तो ये बेसिकली यहाँ पर फंडा है, तो इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। जी ट्वेंटी कंट्री के बारे में अगर मैं थोड़ी सी बात करूं तो अब की बार प्रीलिम्स में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया कौन सी कंट्री जी ट्वेंटी में यहाँ पर देखने को मिलती है। तो आंसर क्या है यहाँ पर मैंने आप लोगों से पूछा था तो सबने अच्छे से आंसर दिया। तो इसी तरीके से प्रैक्टिस आप लोग करते रहना है। यहाँ पर जो इसके बारे में बात करें तो अर्जेंटीना, मैक्सिको, साउथ अफ्रीका और तुर्की, ये चारों की चारों जो है वो जी ट्वेंटी का पार्ट है, तो इसलिए जी ट्वेंटी का ए आंसर यहां पर सही हो गया। अगर कंट्री के बारे में आप लोगों से बात करूं कौन कौन सी कंट्री है तो आप लोग देख लीजिए यहां पर एक बार। यह है Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia. इसी के साथ में यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा Italy, Japan, South Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, तुर्की, यूके, यूनाइटेड स्टेट और यूरोपियन यूनियन। तो ये मिलाकर यहां पर एक ग्रुप बनाता है, ठीक है। तो यहां पर कोई सी न कोई सी कंट्री जैसे कि न्यूजीलैंड आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। इसी के सारे में अगर आप लोगों से बात करूं मलेशिया आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, वियतनाम आप लोगों को यहां पर देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर वियतनाम के बारे में बात करें, ईरान आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। इसी के साथ में आप लोगों को यहां पर सिंगापुर देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। इसके अंदर अगर इसी तरीके से बात करें तो यहां पर ये कंट्री है जो आप लोगों को देखने को नहीं मिलती है। बाकी अब की बार की 2020 की बात करें तो किंग जो सलमान बिल जो यहां पर जो सऊदी जो साउथ अफ्रीका है उसके पास में इनकी लीडरशिप है, ठीक है। ये जो ग्रुप है यहां पर 1999 में बनाया गया था 26 सितंबर को। पर्पज इसका ये था कि मिलकर काम कर सके, ग्लोबल जो इकोनॉमी है उसको थोड़ा सा सुधारा जा सके ताकि जो सिचुएशन है उसको ढंग से पैटर्न में लेकर आया जा सके। तो ये इसका बेसिक पर्पज यहां पर देखने को मिला। तो इसी के चलते यहां पर जो फंडा था वो ये था कि यहां आगे चलकर आसानी से सिचुएशन को हैंडल किया जा सके, ठीक है। तो ये इसका बेसिक यहां पर पर्पज था।
एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ये बताइए, इसकी नेक्स्ट जो मीटिंग है वो कौन सी कंट्री होस्ट करने वाली है? ये है क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोग को देना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कोविड नाइनटीन ने काफी सारे लोगों की खस्ता हालत कर दी है, पर लेकिन एक ऐसा ग्रुप और आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा जो इस सिस्टम में काफी ज्यादा परेशान रहा, वो थी यहाँ पर सेक्स वर्कर। सेक्स वर्कर वो औरतें हैं जो अपनी जो देह है उसका व्यापार करके अपनी रोजी रोटी चलाती हैं या फिर अपने परिवार का पेट भरती हैं। पर लेकिन कोविड नाइनटीन के चलते ये काफी ज्यादा प्रॉब्लम देखने को मिली कि यहाँ पर एक तरीके से जिस तरीके से इनकी जो दिनचर्या चला करती थी वो नहीं चल पाई, तो बहुत सारी जो सेक्स वर्कर हैं वो भूखी मर रही हैं आज के डेट में। तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन जिसको एनएचआरसी आप लोग बोलते हैं, उसके द्वारा बोला गया कि सेक्स वर्कर जो है उसको इनफॉर्मल वर्कर की तरीके से ट्रीट किया जाएगा, यानी कि एक तरीके से उनको भी यहां पर काउंट किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि उनको हम लोग सोसाइटी का पार्ट ही नहीं मानते हैं। एक तरीके से अगर मोटे-मोटे तौर पर अगर इनके बारे में कुछ लिखने के लिए आए तो बहुत सारे जो रेप के केसेस हैं हमारी कंट्री में, जो सेक्स वर्कर हैं उनकी वजह से रुक जाते हैं, वरना और ज्यादा रेप के केसेस ऑल ओवर वर्ल्ड में देखने को मिले। तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा एक कॉन्ट्रीब्यूशन यहां पर देखने को मिलता है सेक्स वर्कर का। उनकी भी एक लाइफ होती है, उसको हम लोग को रेस्पेक्ट करना चाहिए। उन्होंने अगर इसको चूज किया है इस पर्टिकुलर जो भी उनका ये काम है, तो इसमें उनकी कोई ना कोई मजबूरी रही हुई, क्योंकि एक ऐसी चीज है कोई इसको अपनी मर्जी से नहीं चूज करेगा। पर लेकिन सिचुएशन कंडीशन कुछ ऐसी बन जाती है इंसान के सामने कि मजबूर कर देती है ये इस पर्टिकुलर एरिया के में काम करने के लिए भी। तो ये है यहाँ पर इनके बारे में हम लोग को फोकस देना काफी ज्यादा जरूरी है। तो ह्यूमन राइट ऑफ वुमेन जो है in the context of COVID nineteen, यहां पर इसको ध्यान में रखते हुए ये बात कर रही है कि आज के डेट में काफी ज्यादा प्रॉब्लम यहां पर देखने को मिल रही है। इवन अगर ऑल ओवर वर्ल्ड में आप लोग देखेगा तो यहां पर ये कई सारे प्रोटेस्ट भी देखने को मिल रहे हैं, जैसे बोला गया sex work is the real work, क्योंकि सोसाइटी पर बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। ये ऐसी चीजें जिनके बारे में कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है, पर लेकिन ये ऐसी चीज है कि जो कि एक तरीके से जो सोसाइटी में काफी लार्ज स्केल पर आप लोगों को चीजें इंडल्ज देखने को मिलेगी कि इसके बिना सोसाइटी आगे ही नहीं बढ़ सकती है। कि शादी भी बेसिकली इसी पर्पज के लिए आप लोग देखते हैं जब शादी की जाती है कि सोसाइटी आगे बढ़ सके, बोलते नहीं अपना वंश आगे बढ़ाना है। तो ये कहीं ना कहीं एक तरीके से जो एक पैटर्न है सोसाइटी का उसको एक्सेप्ट नहीं करते। सबसे जो एक अजीब बात वो देखने को मिलती है कि हर एक इंसान जिस चीज को एक तरीके से अपनी लाइफ का पार्ट बनाकर रखता है उसके बारे में डिस्कस करने से शर्माता है। तो इसी की वजह से काफी सारी प्रॉब्लम हमारी सोसाइटी में देखने को मिलती है कि ओपनली उनके ऊपर डिस्कशन नहीं किया जाता है। तो इसी के बारे में बात की जा रही है कि राइट ऑल द वुमेन जो इस पर्टिकुलर एरिया में काम करती हैं तो उनको काउंट किया जाएगा। पेंडेमिक के चलते अभी यहां पर उनके ऊपर काफी ज्यादा प्रॉब्लम देखने को मिली। तो जो वुमेन एट वर्क है यहां पर, चाहे वो कहीं पर भी हो, तो इनफॉर्मल जो सेक्टर में उनको काउंट किया जाएगा। अगर वो कोई इस तरीके से अपना एक कोई काम कर रहे हैं तो उनको भी काउंट किया जाएगा कि ये भी उनका एक प्रोफेशन है, उससे इनकी अर्निंग हो रही है, उससे इनकी घर की रोजी रोटी चल रही है, उसके बेस पर वो जिंदा है, तो इसको भी यहां पर काउंट कर कर चला जाएगा। तो एज ए वर्कर की तरीके से ट्रीट किया जाएगा। तो एक अच्छी बात आप लोग बोल सकते हैं कि इनकी भी लाइफ जो है आगे चलकर एक थोड़ी सी अच्छी लाइफ यहां पर थोड़ी देखने को मिलेगी। जिस तरीके से देखा जाता है उससे थोड़ा ऊपर उठेंगे लोगों की जो सोचने का तरीका है।
इंपॉर्टेंट न्यूज आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। क्वाड ग्रुप के बारे में मैंने आप लोगों से कई बार डिस्कस किया है। क्वाड ग्रुप में चार कंट्री आप लोगों को देखने को मिलती है, इंडिया, यूएसए, इसी के साथ में जापान और ऑस्ट्रेलिया। ये चार कंट्री जो है ये क्वाड ग्रुप का पार्ट है। अब ये चार कंट्री जो है मालाबार एक्सरसाइज का भी पार्ट बन चुकी है। मालाबार एक्सरसाइज जो थी जब स्टार्टिंग में इसको स्टार्ट किया गया था उस टाइम पर इसके अंदर दो कंट्री आप लोगों को देखने को मिलती थी, एक थी इंडिया और दूसरा था यूएसए। तो 1992 में इस एक्सरसाइज को स्टार्ट किया गया था। फिर काफी लंबे समय तक ये एक्सरसाइज जो थी वो कंटिन्यू नहीं हो पाई, क्योंकि इंडिया के द्वारा जब न्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट किया गया 1998 में तो यूएसए ने इंडिया के साथ में मालाबार एक्सरसाइज में काम करने से मना कर दिया। हालाँकि आगे चलकर फिर चीजें फिर से स्टार्ट हो गई, फिर से चीजों को स्टार्ट किया गया। तो आज की डेट में अगर आप लोग इसके बारे में यहां पर बात करिए तो इसमें जापान फिर आगे चलकर इसका पार्ट बना, पर लेकिन अभी फिलहाल जो है अभी अगर इस साल की हम लोग बात करते हैं तो इसमें यहां पर ऑस्ट्रेलिया को भी इसका पार्ट बना लिया गया है। हालाँकि स्टार्टिंग में ऑस्ट्रेलिया के द्वारा मना किया गया था कि वो पार्ट नहीं बनेगा, क्योंकि चाइना के प्रेशर में आके उसने पार्ट बनने से यहां पर मना कर दिया था। ठीक है, तो यहां पर जो जापान है वो भी इसका पार्ट है, अब ऑस्ट्रेलिया भी इसका पार्ट बनने जा रहे हैं। तो ये एक्सरसाइज जो है वो काफी इंपॉर्टेंट यहां पर हो रही है। तो अब की बार ये कहां पर हो रही है, ये अब की बार हो रही है इंडिया वाले रीजन में खासकर। ठीक है, तो इसलिए यहां पर ये और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये इसका जो 2020 में जो एक्सरसाइज चल रही है इसका 24वां संस्करण है, यानी कि ट्वेंटी फोर्थ एडिशन है मालाबार एक्सरसाइज का। कोविड नाइनटीन की वजह से ये डिले हो गया, हालाँकि फिर थोड़ा पहले होना था, इसकी वजह से यहां पर ये डिले होता हुआ आप लोगों को नजर आ रहा है। तो ऑस्ट्रेलिया उसने द्वारा भी यहां पर इसका पार्ट बनने की बात की है। तो देखते हैं किस तरीके से चीजें आगे बढ़ पाती हैं। तो एक अच्छा कॉम्बिनेशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो कोऑपरेशन करने की बात की जा रही है यहाँ पर मैरीटाइम सिक्योरिटी के अंदर। इसी के साथ में ऑस्ट्रेलिया जो मालाबार एक्सरसाइज का पार्ट बनेगा यहाँ पर 2020 से, और ये एक नेवल एक्सरसाइज है जिसमें जो नेवी काम करती है। जब नेवी काम करती है तो इंडो पैसिफिक रीजन के बारे में हम लोग बात करते हैं, तो उसको सुधारने की कोशिश यहाँ पर की जाएगी। तो 1992 में इसको स्टार्ट किया गया था और जापान जो इसका पार्ट बना था वो 2015 में पार्ट बना था। तो याद रखिएगा 1992 में जब स्टार्ट किया गया तो इंडिया और यूएसए दो कंट्री के द्वारा स्टार्ट किया गया था, फिर इसको सस्पेंड कर दिया गया, फिर इसे स्टार्ट किया गया 2015 में जापान पार्ट बना और पांच साल बाद 2020 में ऑस्ट्रेलिया इसका पार्ट बन चुका है यहां पर। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, अगर आप लोग इन कंट्रीज को मैप में देखेंगे तो ये काफी इंपॉर्टेंट है यहां पर, खासकर ये चाइना को ध्यान में रखते हुए। यहां पर इंडिया हो गया, यहां पर जापान हो गया, यहां पर ऑस्ट्रेलिया हो गया और ये हो गया यहां पर यूएसए। तो यानी कि चाइना जिस तरीके की हरकतें कर रहा है उसको टैकल करने की भी कोशिश यहां पर की जा रही है, खासकर साउथ चाइना सी में जब हम लोग बात करते हैं। ये हो गया इंडियन ओशियन, ये हो गया पैसिफिक ओशियन। तो इंडो पैसिफिक ये बोला जाता है कि इस पर्टिकुलर रीजन में शांति रखना जहां पर चाइना जो है वो किसी को सीधे सीधे मुंह देखने के लिए तैयार नहीं है, तो उसको टैकल करके चलना। ठीक है, तो ये है इसका बेसिक पर्पज। इंपॉर्टेंट न्यूज है, डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, खासकर जब यहां पर बात करते हैं आर्ट और कल्चर की साइड में। तो यहां पर अभी हमारी कंट्री जो है एक काफी एक बड़ा प्रोजेक्ट यहां पर देखने को मिल रहा है जिसको बोला जाए लाइफ इन मिनिएचर। इसका क्या मतलब होता है?
मिनिएचर का बेसिक मतलब होता है कि जब किसी बड़ी चीज को एक छोटे से रूप में ढालकर दिखाना तो उसको मिनिएचर आप लोग बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और टूरिज्म है उसके द्वारा बोला गया है कि वर्चुअली लॉन्च किया जा रहा है लाइफ इन मिनिएचर प्रोजेक्ट, जिसमें हमारी कंट्री में national museum New Delhi, ministry of culture, इसी के साथ में गूगल आर्ट एंड कल्चर, ये मिलकर काम करेंगे। तो कई सारे हंड्रेड्स ऑफ मिनिएचर पेंटिंग है हमारी कंट्री में जो कि नेशनल म्यूजियम न्यू दिल्ली में आप लोगों को देखने को मिलेगी अलग अलग लेवल पर। तो उनको ऑनलाइन यहां पर दिखाने की कोशिश की जाएगी टेक्नोलॉजी का यूज करके, लाइक मशीन लर्निंग, इसी के साथ में ऑगमेंटेड रियलिटी। इसका मतलब क्या होता है? ऑगमेंटेड रियलिटी का मतलब होता है आप लोगों के आंखों पर एक चश्मा टाइप का एक अनुमा, एक, एक बेसिकली एक डिवाइस लगाई जाएगी, उससे क्या रहेगा, रियल टाइम में आप लोग फील कर सकते हैं जैसे कि आप लोग वहीं पर ही घूम रहे हैं, ठीक है। तो वो इस तरीके का माहौल आप लोगों को देखने को मिलेगा। हाई डेफिनेशन रोबोटिक्स कैमरा देखने को मिलेंगे ताकि चारों तरफ से उसको आप लोगों को दिखाया जा सके, यानी कि उसमें जाकर देखने की आप लोगों को जरूरत नहीं है, घर पर बैठे बैठे आप लोग उस चीज को फील कर सकते हैं। तो स्पेशल वर्क ऑफ देखने को मिलेगा यहाँ पर मैजिकल न्यू वे में, यानी कि आज की डेट में कोविड नाइनटीन के चलते लोगों का घर से निकलना जो है वो दुश्वार हो गया है। तो अब ये एक तरीका ढूंढा गया है कि लोग जो है वो घर से न निकले और घर पर ही बैठे बैठे उनको ये फील कराया जाए बिल्कुल उसी लेवल पर जिस तरीके से जैसे कि वो वहीं पर ही बैठे हो म्यूजियम के अंदर ही। तो ये एक तरीका है यहाँ पर टेक्नोलॉजी का यूज करके एक सही डायरेक्शन में चीजों को इंप्लीमेंट करने का। तो ये जो प्रोजेक्ट है जिसका नाम दिया गया है लाइफ इन मिनिएचर, तो ये यहां पर याद रखिएगा गूगल आर्ट एंड कल्चर भी यहां पर मिलकर काम कर रहे हैं मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और नेशनल म्यूजियम के साथ में। तो क्वेश्चन कई बार बन जाता है कि किसके साथ में मिलकर ये प्रोजेक्ट काम किया जा रहा है और बेसिक पर्पज इसका क्या है, तो इसके लिए यहां पर ये हल्का सा एक ओवरव्यू आप लोगों को इसके बारे में होना चाहिए। नेक्स्ट यहां पर आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में पहले कुछ ही आईआईटी हुआ करते थे, पर लेकिन अभी कई सारे आईआईटी अभी यहां पर आ रहे हैं, तो उनके चलते उनका अलग अलग कैंपस एक नई टेक्नोलॉजी के साथ में डेवलप किया जा रहा है। तो एजुकेशन मिनिस्टर जो है हमारी कंट्री में उनके द्वारा डिटेल परमानेंट जो एक तरीके से कैंपस है आईआईटी रोपड़, तो इसका यहां पर देखने को मिल रहा है नेशन के लिए बेसिकली एक नया एक प्रॉपर डेडिकेटेड कैंपस इसके लिए आप लोगों के सामने निकल कर आएगा। ये जो होगा यहाँ पर ये आईआईटी रोपड़ के लिए होगा, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ रोपड़, ठीक है। तो यहाँ पर ये पंजाब के अंदर है। तो ये हाई एजुकेशन इंस्टीट्यूट लोकेटेड कहां पर है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। ये सतलुज जो रिवर है तो उसके ऊपर आप लोगों को देखने को मिलेगा यहां पर रूपानगर पंजाब के अंदर। तो ये रिवर का नाम आप लोगों से पूछा जा सकता है कि ये जो नया आईआईटी है कहां पर ये आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो वन ऑफ जो एट आईआईटी बनाए गए उनमें से ये नए वाला जो है ये यहां पर एक उनमें से है। फाउंड किया गया था 2008 में ministry of human resource development के द्वारा, जिसको बाद में नाम चेंज कर कर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन कर दिया गया है। इसी के साथ में Indian institute of technology amendment act 2011 के अंडर यहां पर इसको यहां पर बेसिकली इंप्लीमेंट किया जा रहा है। तो डायरेक्ट कई सारे ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से देखने को मिल जाते हैं। तो यहां पर कहीं ना कहीं ये जो रिवर है इसका नाम आप लोग जरूर याद रखिएगा और पंजाब के अंदर ये नया आईआईटी देखने को मिल रहा है।
तो ये था टोटल आज का डिस्कशन जो हम लोगों को यहाँ पर डिस्कस करना था। इसी के साथ में देख लेते हैं क्या क्या हम लोगों ने डिस्कस किया। और हाँ, ये एक वीडियो मैंने बनाई थी जिसको आप लोग जाकर जरूर देखिएगा। ये वीडियो थी बेसिकली, इसमें देखिएगा कि किसके द्वारा क्या क्या गलतियां की गई, कई सारे बच्चों के द्वारा अपना एक्सपीरियंस शेयर किया गया है ताकि फ्यूचर में आप लोग इसको रिपीट नहीं कर सकें। बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन भी हुआ है तो उनको अच्छे से अपने पैटर्न को लेकर आगे चलना है, कोई भी कोताही आप लोगों को नहीं बरतनी है जब तक फाइनल मेरिट में आप लोगों का नाम नहीं आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में, ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिली। इसी के साथ में सेक्स वर्कर और इन सब चीजों के बारे में देखने को मिला। नेक्स्ट हम लोगों ने जी ट्वेंटी के बारे में डिस्कस किया। हम लोगों ने नेक्स्ट यहाँ पर जो बातें की वो यहाँ पर हम लोगों ने देखा ये मालाबार एक्साइज के बारे में काफी डिटेल में जाना। इसी के साथ में आईआईटी रोपर के बारे में हम लोगों को जानने को मिला। और नेक्स्ट न्यूज थी हम लोगों के सामने, ये हम लोगों ने।